हेलो एवरीबॉडी, नमो नमः। Welcome to my channel. आज हम संप्रेषणात्मक मणिका नवमी कक्षा के दूसरे पाठ को करने जा रहे हैं। इस पाठ की हिंदी व्याख्या और प्रश्न उत्तर अभ्यास को भी इसी पाठ के साथ हम करेंगे। तो आइए प्रवेश करते हैं पाठ में। दूसरा पाठ है, पाठ का नाम है पाथेयम। पाथेयम शब्द का अर्थ क्या होगा? देखो चित्र में देखो, एक व्यक्ति है जो भारतीय पद्धति के कुछ ड्रेस को पहना हुआ है, कपड़े पहना हुआ है, धोती कुर्ता, और आगे की तरफ जो लटकाया हुआ है ना पोटली, ये है। उसी प्रकार से एक आधुनिक व्यक्ति है, कहीं ट्रैकिंग करने जा रहा है, पर्वतारोहण कर रहा है, उसके पीछे से बैकपैक है, पीछे से उसने लटका रखा है, ये भी उसका पाथेय है। अब समझ में आया पाथेय क्या है? पाथेय वह सामग्री है जो हमारे यात्रा के लिए आवश्यक हो। जैसे हम कहीं यात्रा करने जाते हैं, दो दिन के लिए जा रहे हैं तो छोटा बैग पैक करेंगे। अगर 10-12 दिन 15 दिन के लिए जा रहे हैं तो बड़ा सा भारी भरकम लगेज लेकर हम साथ चलेंगे। ऐसे ही जीवन भी तो एक यात्रा है। जीवन यात्रा को चलाने के लिए कुछ आवश्यक सामग्री, कुछ ऐसी चीजें, उनको भी तो हम जीवन यात्रा के लिए पाथेय मानेंगे। ऐसे ही कुछ पाथेय हमको इस पाठ में पढ़ने को मिलेंगे। चलिए सबसे पहले इस पाठ की भूमिका को पढ़ते हैं। भूमिका में कुछ छात्र आपस में वार्तालाप कर रहे हैं, उसको पढ़ते हैं। विवेक अये विशाल नमस्ते, आगच्छ उपविश। अरे विशाल, आपको नमस्कार है। आगच्छ आओ, उपविश बैठो, आओ बैठो, ऐसा बोला। विशाल बोलता है नमस्ते विवेक उपविशामी। नमस्ते विवेक, मैं बैठता हूं। उपविशामी मैं बैठता हूं। परंतु त्वं तु कुत्रापि गन्तुम उद्यतः इव प्रतीयसे। मैं बैठ तो जाऊंगा, किंतु त्वं तु तुम तो कुत्रापि कहीं पर गंतुम जाने के लिए उद्यतः उद्यत से प्रतीयसे लग रहे हो। इव का मतलब सा, उद्यत सा कहीं जाने के लिए तत्पर सा तैयार होते हुए से आप लग रहे हो। अब विवेक बोल रहा है, विवेक आम मम मातुलः युद्ध क्षेत्रात् प्रतिनिवृत्तः। आम हाँ, मम मातुलः मेरे मामा युद्ध क्षेत्रात् वार जोन युद्ध के क्षेत्र से प्रतिनिवृत्तः लौट आए हैं। अहम मैं तम द्रष्टुम उनको देखने के लिए गच्छामि जाता हूं। यानी मैं युद्ध से लौट के आए हुए अपने मामा जी को देखने जाना चाहता हूं। विशाल विशाल बोलता है अहो धन्यः तव मातुलः। अरे आपके मामा जी तो धन्यवाद के पात्र हैं, धन्य हैं। यह एवं देश सेवायाम संलग्नः, जो इस प्रकार से देश की सेवा में संलग्न हुए हैं। अत्र यहाँ स्यूते बैग में किमेतत् नयसी, क्या लेकर जा रहे हो? वो बैग को देखते हुए विशाल कह रहा है विवेक से कि इस बैग में आप क्या लेकर जा रहे हो? स्यूते पाथेयम अस्ति। स्यूते यानी बैग में पाथेय अस्ति है, पाथेय है। पाथेय रास्ते के लिए सामग्री। हम पढ़ चुके हैं, फिर भी वही बात अब यहाँ भी समझ रहे हैं। विशाल विशाल कहता है पाथेयम किम भवती। ये देखो, विशाल को पता ही नहीं है। कहता है पाथेयम किम भवती, पाथेय क्या होता है भाई? विवेक विवेक कहता है विहस्य, हंसता हुआ, शृणु, सुनो, पथि हितकरम पाथेयम, जो रास्ते के लिए उपयोगी हितकारक होगा वह patheyam भवती, पाथेय होता है, उसका नाम पाथेय है, जो हमारे रास्ते के लिए काम आए, उपयोगी हो। अतः स्यूते कानिचित फलानि अथ च ज्ञानवर्धनाय द्वित्राणि पुस्तकानि अपि सन्ति। अतः इसलिए स्यूते बैग में कानिचित फलानि कुछ फल, अथ च और ज्ञानवर्धनाय अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए द्वित्राणि दो तीन पुस्तकानि पुस्तक भी अपि सन्ति भी हैं। देखो, हमारे लिए जीवन में पाथेय खाना पीना कपड़े पहनना इतने में ही समाप्त नहीं होता हमारा पाथेय। हमारे जीवन में, हमारी यात्रा में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं और भी आवश्यक होता है। किसी को धन की आवश्यकता हो, धन से सब कुछ नहीं होगा। धन के साथ साथ आपका मन बहलाने के लिए कुछ आपके पास पुस्तक हो, ज्ञानवर्धन करने के लिए किताबें हो, वो भी पाथेय हैं। खाने के लिए आप रोटी लेकर जा रहे हैं, फल लेकर जा रहे हैं, वो भी पाथेय है। रास्ते में बदलने के लिए आप कपड़े लेकर जा रहे हैं, वो भी पाथेय है। आपको चढ़ाई करनी है, ट्रैकिंग करना है, वहां पर आपके लिए जितने भी लकड़ी से लेकर डंडा, रस्सी, वो सब आपके पाथेय हुए। अब विशाल कहता है इदानिम ज्ञातम, अरे अब मैं समझ गया, ज्ञातम समझ गया। अतएव अस्माकं मणिका पाठ्यपुस्तके, इसलिए हमारे मणिका नामक पाठ्यपुस्तक में पाथेयम इति पाठे सुभाषितानि सन्ति। पाथेयम इस नाम के पाठ में सुभाषित हैं, यानी ये सुभाषित भी हमारे जीवन को संचालन करने के लिए, हमारे जीवन रूपी यात्रा को चलाने के लिए आवश्यक बड़े ज्ञानवर्धक, बड़े आनंददायी कुछ अच्छे वचन हैं ये। विवेक कहता है ननु सुभाषितानि एव अस्माकं जीवने मार्गदर्शनम कुर्वन्ति। ये सच बात है, निश्चय ही, ननु का मतलब निश्चय ही, सुभाषितानि अच्छे वचन, मीठी वाणी, अच्छे बोल ही अस्माकं जीवने हमारे जीवन में मार्गदर्शनम कुर्वन्ति, हमारे जीवन का मार्गदर्शन करते हैं। देखो, ये जो सुभाषित होते हैं ना, सुभाषित किसी के द्वारा अपने जीवन, समस्त जीवन को लगाकर अपने द्वारा जिए हुए किसी बात को एक छोटे से श्लोक के अंदर, छोटी सी कविता के अंदर कह देना, ऐसी वाणी होती है। यानी वो एक जीवन का सार, उसके द्वारा किए गए, देखे गए दुख को, सुख को, अनुभव को, अच्छे बुरे को अनुभव करके इस रास्ते से मत जाना, ऐसा मत करना, ऐसा होना, ऐसा ना होना, ऐसा करने पर जीवन उपयोगी हो सकता है, इत्यादि इत्यादि जिन बातों को वो समझा सकते हैं, उन बातों को हमारे ऋषि मुनि, हमारे बड़े लोग समझा कर गए, उनको हम सुभाषित कहते हैं। तो अब विशाल कहता है, शुभाय भवतु ते पाथेयम, आपके लिए कल्याणकारी हो ये पाथेय। जिसे पाथेय को आप पढ़ने जा रहे हो वो आपके लिए कल्याणकारी हो। आप लोगों के लिए भी, हम लोगों के लिए भी, सबके लिए ये पाथेय नामक पाठ कल्याणकारी हो, शुभकारक हो। चलिए हम इस पाठ के सबसे पहले श्लोकों को सस्वर वाचन करते हैं, यानी स्वर के साथ उच्चारण करते हैं। देखो, मैं अपने स्वर में गाता हूं, आप भी इसी प्रकार से अपने अपने स्वर में गाने का प्रयास कीजिएगा। मैं आपको यहां पर मूल स्वर में गाते हुए इन श्लोकों को पढ़ूंगा, उसके बाद इनकी हिंदी व्याख्या करूंगा। पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलमन्नं सुभाषितम् मूढैः पाषाणखण्डेषु रत्नसंज्ञा विधीयते। कल्पद्रुमः कल्पितमेव सूते सा कामधुक् कामितमेव दोग्धि। चिन्तामणिश्चिन्तितमेव दत्ते सतां हि सङ्गः सकलं प्रसूते। गच्छन् पिपीलको याति योजनानां शतान्यपि अगच्छन् वैनतेयोऽपि पदमेकं न गच्छति। शोको नाशयते धैर्यं शोको नाशयते श्रुतं शोको नाशयते सर्वं नास्ति शोकसमो रिपुः। गौरवं प्राप्यते दानात् न तु वित्तस्य संचयात्। स्थितिरुच्चैः पयोदानां पयोधीनामधः स्थितिः।
सद्भिस्तु लीलया प्रोक्तम शिलालिखितमक्षरम् असद्भिः सपथेनापि जले लिखितमक्षरम्। भवन्ति नम्रास्तरवः फलोद्गमैः नवाम्बुभिर्भूरिविलम्बिनो घनाः। अनोद्धताः सत्पुरुषाः समृद्धिभिः स्वभाव एवैष परोपकारिणाम्। अब एक और छंद बदल रहा है। काष्ठादग्निर्जायते मथ्यमानाद भूमिस्तोयं खन्यमाना ददाति। सोत्साहानां नास्त्यसाध्यं नराणां मार्गारब्धाः सर्वयत्नाः फलन्ति। अब फिर से छंद बदल रहा है, मालिनी है ये। वयमिह परितुष्टाः बल्कलैस्त्वां दुकूलैः समयः परितोषो निर्विशेषो विशेषः। स तु भवति दरिद्रो यस्य तृष्णा विशाला मनसि च परितुष्टे कोऽर्थवान् को दरिद्रः। ऐश्वर्यस्य विभूषणं सुजनता शौर्यस्य वाक्संयमो ज्ञानस्योपशमः कुलस्य विनयो वित्तस्य पात्रे व्ययः। अक्रोधस्तपसः क्षमा बलवतां धर्मस्य निर्व्याजता सर्वेषामपि सर्वकारणमिदं शीलं परम भूषणम्। तो इस प्रकार से यहाँ पर इस पाठ का सस्वर वाचन पूर्ण हो गया है। अब हम इसकी व्याख्या करते हैं। पृथिव्याम त्रीणि रत्नानि। पृथिव्याम इस धरती पर त्रीणि रत्नानि तीन रत्न है। वो क्या क्या है? जलम अन्नम सुभाषितम। जल, अन्न और सुभाषित, यानी मीठे वचन, अच्छे वचन। मूढ़ ही मूर्ख लोगों के द्वारा पाषाण खंडेशो पत्थर के टुकड़ों पर रत्न संज्ञा विधीयते, रत्न की संज्ञा दी जाती है। देखो, लोग क्या करते हैं? हीरे को, मोती को, मणि माणक्य को रत्न मानते हैं, लेकिन उन रत्नों के बिना क्या जीवन संभव है या नहीं है? सबका जीवन संभव हो सकता है। बहुत से लोग हैं जिनके पास हीरा नहीं है, बहुत से लोग हैं जिनके पास माणिक्य नहीं है, मणि नहीं है, लेकिन अगर किसी के पास भोजन न हो, जल न हो और जीवन को मार्गदर्शन करने वाले अच्छे विचार न हो सुभाषित न हो तो उसका जीवन जीवन नहीं होगा। इसलिए ये तीन रत्न बहुत ज़रूरी रत्न हैं। अब दूसरा श्लोक है, इसी प्रकार के बहुत सार को बताने वाला, कल्पद्रुम कल्पितमेव सूते। कल्पद्रुम स्वर्ग में लगने वाले एक पेड़ का नाम है कल्पतरु। कल्पतरु के विषय में कहा जाता है कि उसके सामने कुछ भी कल्पना करें, आपकी कल्पना पूरी हो जाएगी। इसलिए यहाँ पर कवि कहता है, कल्पतरु क्या करता है? कल्पितमेव सूते। जो कल्पना करोगे वही ही उत्पादन करके आपको देता है। और सा कामधुक, वह कामधेनु। वह कामधेनु कौन? वो भी स्वर्ग में होने वाली एक प्रकार की गाय है। वो कामधेनु गाय क्या करती है? कामितमेव दोग्धि, कामितम आपकी कामना। आप जो कामना गाय के सामने करोगे, उस कामधेनु के सामने, उसी कामना को ही ये दोग्धि दुह देती है, यानी वो प्रदान करती है, मांगी हुई वस्तु देती है। इसी प्रकार से एक मणि है, उसका नाम है चिंतामणि। चिंतामणिश्चिंतितम एव दत्ते। चिंतामणि ही यहाँ पर संधि है, विसर्ग संधि। चिंतामणि क्या करता है? चिंतितम। आप जो चिंतन करोगे, जो सोचोगे, उसी चीज़ को दत्ते देता है। चिंतामणि भी इतना ही चीज़ देता है जितना आप सोचोगे, चिंतन करोगे। किंतु सताम ही संग। किंतु सज्जनों की संगति, सज्जनों का संगत, सज्जनों के साथ रहना क्या होता है? सकलम प्रसूते, सब कुछ देने में समर्थ है। सज्जनों की संगति, सत्संगति सब कुछ देने में समर्थ है। ऐसा यहाँ पर कहा गया है। हमें जीवन में सदा सर्वदा सज्जनों के साथ ही संगति करनी चाहिए। अब हम तीसरा श्लोक पढ़ते हैं। गच्छन पिपीलकः याति। गच्छन चलता हुआ पिपीलकः। पिपीलकः कहते हैं चींटा को। चींटी, हम चींटी को बहुत प्रयोग करते हैं, चींटा, पुमलिंग में चींटा होता है, पिपीलकः कहते हैं संस्कृत में। देखो, चलता हुआ चींटा कहाँ जाता है? योजना नाम शतानी, सैकड़ों योजन अपि याति भी चलता है। अगच्छन न चलता हुआ वैनतेय, गरुड़ सबसे बड़ा पक्षी है, बहुत तेज़ी से उड़ सकता है, किंतु एकम पदम अपि न गच्छति। अगर वो भी नहीं चलेगा तो एक कदम भी आगे नहीं जा सकेगा वो। एक कदम भी उसके लिए न चलने तक तो कुछ भी नहीं होगा। इसलिए हमें जीवन में क्या करना होगा? प्रयास करते रहना होगा। जिसके छोटे पग हैं, वो भी आगे बढ़ सकता है। तब जब वो प्रयास करता रहे, चलता रहे चलता रहे, चींटी चल सकती है तो हम तो मनुष्य हैं। इसलिए हमें प्रयास करते रहना चाहिए, अच्छे कर्म में लगे रहना चाहिए। शोको नाशयते धैर्यम, ये श्लोक है, इसका अन्वय ये है, शोको, यहाँ पर विसर्ग को वो हुआ है, विसर्ग संधि है, शोक धैर्यम नाशयते। हमारे अंदर यदि शोक हो, चिंता हो तो धैर्य को, यानी हमारे स्टेमिना को, हमारे धैर्य को नाश कर देता है। शोक श्रुतम अपि नाशयते। शोक श्रुतम यानी विद्या को, पढ़ी हुई विद्या, पढ़े हुए ज्ञान को भी नाश कर देता है। शोक सर्वम नाशयते। शोक सब कुछ नाश कर सकता है। शोक समः रिपुः न अस्ति। शोक के समान शत्रु कोई और नहीं है। रिपु का मतलब शत्रु। ऐसा शत्रु जो हमारे अंदर ही बैठकर हमें ही समाप्त करता है, वो है शोक, चिंता। हमें चिंता नहीं करनी चाहिए, हमें सदा सर्वदा आगे बढ़ने के लिए पॉजिटिव विचार रखने चाहिए। इस श्लोक का ये भाव है। अब पंचम श्लोक है, गौरवम प्राप्यते दानात्। गौरव गौरव यानी सम्मान। दानात् गौरवम प्राप्यते, दान करने से सम्मान प्राप्त होता है। न तो वित्तस्य संचयात, यानी वित्त के संचय करने से, धन जमा करने से कभी सम्मान नहीं मिलता। यहां पर एक उदाहरण देता है कवि, कहता है पयोदानाम स्थिति ही। पयोद कहते हैं बादल को। बादल की स्थिति कैसी है? उच्च ही भवती, बहुत ऊपर होती है, ऊंची होती है। क्यों? क्योंकि बादल देने वाला है। देने वाले का हाथ ऊपर होता है ना, लेने वाले का हाथ नीचे होता है। ऐसे ही बादल क्या करता है? पानी दान करता है। पानी दान करने के कारण बादल ऊपर है। पयोदानाम स्थिति ही उच्चई, उनकी ऊंची स्थिति है। और पयोधी नाम स्थिति ही अधः, पयोधी समुद्र, समुद्र की स्थिति कैसी है? अधः, सबसे नीचे, सबसे गहराई में समुद्र है। यहां पर देखो, समुद्र क्या करता है? समुद्र सदा सर्वदा जल को जमा करता है, इकट्ठा करता है। जैसे धन को इकट्ठा करने वाले का सम्मान नहीं है, समुद्र का भी सम्मान नहीं है। जैसे बादल सबको पानी दान करता हुआ चलता है, इसलिए उसकी ऊंची स्थिति है, उसका सम्मान है। इसलिए हमें धन का संग्रह नहीं, धन को आवश्यकता के अनुसार दान करने का भी भाव रखना चाहिए, इससे हमारा सम्मान बढ़ेगा। चलिए अब हम छठे श्लोक को करते हैं। सद्भिस्तु लीलया प्रोक्तम शिलालिखितम अक्षरम। सद्भिः सज्जनों के द्वारा, तू लीलया प्रोक्तम, जो लीला में, खेल खेल में, मजाक मजाक में भी प्रोक्तम कही हुई बात, शिलालिखितम अक्षरम इव भवती, पत्थर में लिखे हुए अक्षर के समान, लकीर के फकीर कहते हैं ना, ऐसे पत्थर में उकेरे हुए अक्षर के समान होती है। जो सज्जन लोग होते हैं वो चाहे मजाक में भी कह दें, उस बात को करके छोड़ते हैं, कभी नहीं मिटती है उनकी वाणी। यानी एक बार बोल दिया तो उस बात को करके रहते हैं। असद भी, जो सज्जन नहीं है, जो क्या है, असज्जन मतलब दुष्ट लोग हैं, वो लोग अगर शपथे न आपी, वो कसम खा खा कर भी प्रोक्तम अगर कहते हैं तो भी उनकी कही हुई बात जले लिखितम अक्षरम इव भवती। जल में लिखे हुए अक्षर के समान होती है। यानी जल में यदि पानी में हम कोई अक्षर बनाए तो अक्षर दिखता है भला, नहीं दिखता है। यानी अगर वो कसम भी खाते हैं बार बार कसम भी खाएँ और ये करूँगा कहें तो भी उनका भरोसा नहीं करना चाहिए। दुष्टों का कभी भरोसा नहीं करना चाहिए और सज्जनों पर भरोसा करना चाहिए। ऐसा इस श्लोक का भाव है। चलिए हम सप्तम श्लोक को पढ़ते हैं। तरवः फल उद्गमैः नम्राः भवन्ति। तरवः पेड़ पौधे फल उद्गमैः पेड़ में फल के आने से, फल उद्गमैः फल के आने से नम्राः भवन्ति, झुक जाते हैं। घनाः बादल नवाम्बु भी नए जल से भर जाने के कारण क्या करते हैं? भूरी विलंबिन, बहुत झुक जाते हैं, नीचे नीचे झुक जाते हैं। पहाड़ों में देखा होगा आप लोगों ने, बहुत पहाड़ को चूमते हुए पास पास से उड़ते हैं बादल। जितने घने पानी से भरे होंगे, उतने नीचे नीचे चलेंगे। बरसात के समय में आप लोगों ने देखा ही होगा, उसी प्रकार से सत्पुरुषा सज्जन लोग समृद्धि भी धन के आने से, समृद्ध होने से, संपत्ति आने से, गाड़ी, बंगला इत्यादि आने से क्या करते हैं? अनुद्धता भवंती। उद्धत यानी घमंडी नहीं होते हैं वो, अनुद्धत होते हैं, बड़े नम्र होते हैं, धनी होने पर भी नम्र होते हैं। एषः एव परोपकारिणाम स्वभावः। ऐसा ही परोपकारियों का स्वभाव होता है। देखो, पेड़ में फल आते हैं, पेड़ अपने आप खाता नहीं है, हमको देता है। बादल जल को लेकर आता है, इतना झुककर आता है, पूरी धरती को हरा भरा करके जाता है, सबको जल पिलाता है। वैसे ही अगर सज्जन व्यक्ति के पास धन आएँगे तो वो घमंड नहीं करेगा, ले जाके गलत कामों में ले जाके उस धन को फूंक कर नहीं आएगा। वो क्या करेगा? आवश्यकता के अनुसार सत्पात्र को दान करेगा, योग्य चीज़ों के लिए खर्चा करेगा, इसलिए वो घमंड रहित होता है। ये परोपकारियों का स्वभाव है, यानी हमें परोपकारी भी होना चाहिए, ये अच्छे लोगों की पहचान भी है, ऐसा हमें जानना भी चाहिए। अब आठवां श्लोक है, काष्ठाद अग्निर्जायते, मथ्यमानाद काष्ठाद अग्नि जायते। अरणि मंथन करना मथ्यमान कहते हैं। मथ्यमान का मतलब हुआ मंथन करना, एक लकड़ी को दूसरी लकड़ी के साथ रगड़ना, इसको मंथन करना कहते हैं। ऐसे अरणि मंथन करने से काष्ठात अग्नि ही जायते, लकड़ी से अग्नि निकलती है, चिंगारी निकलती है। ये ये बिल्कुल सटीक बात है, लकड़ी को रगड़ने से अग्नि निकलती है। खन्यमाना गहराई की ओर खोदते रहने से भूमि ही तोयम ददाती, ये भूमि जल देती है।
उत्साहानाम नराणाम कृते किमपि। उत्साही मनुष्य के लिए कुछ भी असाध्यम न अस्ति। असाध्य असंभव नहीं है। मार्गे आरब्धा मार्ग में प्रयास करने वाले के लिए, यानी सही मार्ग में प्रयास करते रहने वाले व्यक्ति के लिए सर्वयत्ना फलंती। सब प्रकार के प्रयास सफल होते हैं, फलदायी होते हैं। यानी हमें क्या करना चाहिए? निरंतर बिना झुके, बिना डरे आगे बढ़ते रहना चाहिए, प्रयास करते रहना चाहिए। ऐसा इस श्लोक का भाव है। अब फिर से नौवां श्लोक करते हैं, वयम यह परितुष्टा। ये मुझे बड़ा अच्छा लगता है। यह वयम बलकलई ही परितुष्टा। यहाँ पर यानी इस संसार में वो योगियों का संसार और राजसी वैभव वाले संसार, दो प्रकार के संसार की यहाँ पर तुलना की गई है। एक तो झकास बहुत बढ़िया बढ़िया गाड़ी में घूमने वाले, एक सामान्य जीवन को जीने वाले, कुटिया में रहने वाले, पेड़ पौधे में रहने वाले, जंगलों में, खेत खलियानों में रहने वाले लोगों की दोनों की तुलना है यहाँ पर। देखो देखो, यह वयम बलकलई ही परितुष्टा। हम खेत खलियान में रहते हैं, जंगलों के पास में रहते हैं, पेड़ के बलकलों से बने हुए कपड़ों में ही परितुष्टा खुश हैं, स्मः खुश हैं। परम त्वम दुकूलई ही परितुष्ट असि, परम लेकिन त्वम तुम दुकूलई ही रेशमी वस्त्र से परितुष्ट असि, बड़े खुश हो रहे हो। हम क्या किससे खुश हैं? बलकल से। हम पेड़ पौधों से निकले हुए छाल से हम अपना कपड़ा बना रहे हैं, हम फिर भी खुश हैं। तुम रेशमी कपड़े पहन रहे हो बढ़िया बढ़िया, उससे खुश हो रहे हो। यह परितोष समा, यहाँ पर हम दोनों की खुशी, चाहे रेशमी कपड़ा पहनने वाला हो और चाहे बलकल वस्त्र पहनने वाला हो, दोनों की खुशी तो समान है, खुशी तो खुशी है। विशेष निर्विशेष अस्ति, यानी तुम्हारी विशेषता और हमारी विशेषता में कोई अंतर नहीं है। विशेष वस्तु भी सामान्य जैसा ही है। सतु दरिद्र भवति, वह तो दरिद्र होता है। कौन? यस्य तृष्णा विशाला अस्ति, जिसकी कामना, जिसकी तृष्णा विशाल है, जिनके कामनाओं के बहुत बड़े बड़े इच्छाओं के पुल कभी खत्म नहीं होते, ये लोग दरिद्र होते हैं, जिनकी कामनाएँ कभी पूरी नहीं होती। किंतु इसके विपरीत परितुष्टे मनसी, यदि मन के संतोष हो जाने पर, हमारे मन से ही संतुष्ट हो जाने पर, मन से ही संतुष्ट हो जाने पर दरिद्र कहा, अरे दरिद्र कौन है भाई, और अर्थवान कहा, और धनी कौन है भाई। देखो यहाँ पर कवि ने बड़ी मार्मिक बात कही है। यदि आप मन से खुश हो, आप बहुत संतुष्ट हो मन से ही, तो आप भले ही गरीब हो, आपके पास गाड़ी नहीं है, आपके पास घर नहीं है, आपके पास बहुत से पहनने के लिए कपड़े अच्छे ना हो, उससे क्या फर्क पड़ता है भाई। आप संतुष्ट हो ना, खुश हो ना, आप खुश हो तो खुशी खुशी ही है।
उसी खुशी के लिए कितना भी पैसा हो, अगर कोई बहुत सारा धन होने पर भी उसको खुशी नहीं है तो वो खुशी नहीं है, क्योंकि वो धन होने पर भी और कमाने के लिए और बड़ी बड़ी तृष्णा को लेकर बड़ी बड़ी कामना को लेकर दरिद्र की तरह भाग रहा है तो वो दरिद्र है। जो संतुष्ट है, अंदर से मनुष्य संतुष्ट है, वो संतुष्ट है। ऐसा जीवन में हमें संतोष को धारण करना चाहिए। इस श्लोक का भाव यही है। अब दसवां श्लोक करते हैं, ऐश्वर्यस्य विभूषणम। ऐश्वर्य का विभूषण सुजनता भवती, सज्जनता होता है। यानी धनी होना, धनवान होना ऐश्वर्य है, उसका आभूषण, उसका गहना होता है सज्जनता। सबके साथ मिलने वाला मिलनसार सज्जन होना धनी होने का आभूषण है, धन का गहना है। शौर्यस्य विभूषणम वाक संयम, सूरता वीरता का गहना है अपनी वाणी पर नियंत्रण करना। वाक संयम, वाणी पर नियंत्रण। ज्ञानस्य ज्ञान का विभूषण होता है उपशम, ज्ञान से उपशम शांति मिलना ही ज्ञान का विभूषण है। अगर आपको ज्ञान मिल जाए, ज्ञान के बाद भी शांति नहीं है, तो फिर उसका कोई प्रयोजन नहीं है। ज्ञान का फल है, ज्ञान का विभूषण है, आभूषण गहना है शांति। और कुलस्य विभूषणम विनय भवति, कुल खानदान का आभूषण गहना होता है विनय अर्थात नम्रता। उसी प्रकार से वित्तस्य धन का विभूषण होता है पात्रे व्यय, सत्पात्र में खर्च करना, अच्छे जगहों पर अच्छे चीज में ले जाकर उस धन को खर्च करना ही उस धन की इज्जत करना हुआ, उसको सम्मान देना हुआ, वो गहना हो जाएगा। उसी प्रकार से तपसः विभूषणम, तप का भूषण, तप का गहना है क्रोध न करना, अक्रोध क्रोध का न करना। उसी प्रकार से बलवताम विभूषणम क्षमा भवती, बलवान के लिए गहना है क्षमा करना। हर छोटी बात पर तुनक मिजाज हो तो बलवान होने का क्या फायदा भाई, जिसके साथ भी खड़े हो गए और दो रपट मार दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसी प्रकार से कहते हैं धर्मस्य विभूषणम निर्व्याजता भवती, धर्म करना, अच्छे कर्म करना, इसका विभूषण, इसका गहना होता है निर्व्याजता। ब्याज कहते हैं कपट, निर्व्याजता कपट न करना, निष्कपट होना धर्म का भूषण है। धर्म करने वाला कपटी नहीं होना चाहिए। सर्वेषाम अपि सर्व कारणम, सब प्रकार के ऐसे ही अगर ढूंढते जाएं तो सबके लिए अनेक कारण मिलेंगे, सर्व कारणम, सब कारण मिल सकते हैं, लेकिन सबका भूषण क्या है, इसको अंतिम बात पर कह रहे हैं। इदम शीलम परम भूषणम अस्ति, यह शील, यह आपका विनय, आपका सच्चरित्र गहनों का गहना है, परम भूषणम अस्ति। यानी हमारे एक एक कार्य के लिए एक एक विषय के लिए एक एक चीज़ भूषण हो सकता है, गहना हो सकता है, लेकिन हमारा चरित्र ही खराब हो, हमारा व्यवहार ही खराब हो तो हम ठीक नहीं हो सकते। इसलिए शील कहते हैं चरित्र को। इस शील को सबसे बड़ा आभूषण मानकर इसकी रक्षा करनी चाहिए। शीलम परम भूषणम, शील सबसे बड़ा गहना है। इसके साथ यहाँ पर हमारे सारे श्लोक की व्याख्या पूर्ण हो गई है।
हमने पाठ पढ़ा दिया, आप भी तो हमें कुछ दोगे। क्या दोगे? सोचो सोचो सोचो। अरे दक्षिणा भाई, दक्षिणा भी तो देनी है। दक्षिणा में आपको अंगूठा देना है, एकलव्य की तरह काट के नहीं, नीचे लाइक के बटन में टिका देना है बस। ऐसा करने से YouTube ऐसे अच्छे वीडियो को औरों तक पहुंचाने में सहयोग करता है।
अब हम अभ्यास करेंगे। प्रथम अभ्यास है संस्कृत भाषया एक पदेन उत्तराणि लिखत। संस्कृत भाषा में एक शब्द में उत्तर लिखो। पृथिव्याम कति रत्नानि, पृथ्वी में कितने रत्न हैं? त्रीणि, तीन रत्न हैं। केसाम उद्गमैः तरवः नम्रा भवन्ति, किसके उद्गम से पेड़ झुक जाते हैं? फलोद्गमैः, फल के आ जाने से। के समृद्धि भी अपि अनुद्धता भवन्ति, कौन समृद्ध होने पर भी घमंड रहित होते हैं? सत्पुरुषाः, सज्जन लोग। परम भूषणम किम, सबसे बड़ा आभूषण क्या है? शीलम। पयोदाः कैः भूरि विलंबिनः जायन्ते, बादल किसके कारण बहुत नीचे झुक जाते हैं? नवाम्बु भी, नए नए जल के कणों के कारण बादल झुक जाते हैं। कहा कल्पितमेव जनयति, कौन कल्पना की हुई वस्तु को ही उत्पादन करता है? कल्पतरुः। कस्मिन परितुष्टे दरिद्रः धनिकयोः भेदः नश्यति, किसके संतुष्ट हो जाने पर गरीब और धनी का भेद नाश हो जाता है? मनसी, मन के संतुष्ट हो जाने पर सब कुछ भेद मिट जाता है। पूर्ण वाक्येन संस्कृत भाषया उत्तराणि लिखत। पूर्ण वाक्य में यहाँ पर उत्तर लिखने के लिए कहा गया है। गौरवम कथम प्राप्यते, गौरव कैसे प्राप्त किया जाता है? इसका पूर्ण वाक्य में उत्तर होगा गौरवम प्राप्यते दानात्, दान से गौरव प्राप्त किया जाता है। ऐसे दानात् को लिखकर प्रश्न से ही उत्तर बनाया जा सकता है। परोपकारिणाम स्वभावः कीदृशः वर्तते, परोपकारियों का स्वभाव कैसा है? परोपकारिणाम स्वभावः नम्रः वर्तते, नम्र होना परोपकारियों का स्वभाव है। शोकः किम किम नाशयति, शोक क्या क्या नाश कर लेता है? शोकः धैर्यम श्रुतम तथा सर्वम नाशयति, शोक धैर्य को, श्रुति यानी विद्या को और सब कुछ को नाश कर देता है। दरिद्रः कः भवति, दरिद्र कौन होता है? यस्य तृष्णा विशाला सः दरिद्रः भवति, जिसकी तृष्णा, जिनकी कामनाएं बड़ी हैं वो दरिद्र होता है। कस्य किम विभूषणम त्रीणि उदाहरणानि लिखत।
किसका कौन विभूषण है? तीन उदाहरण लिखो। ऐश्वर्यस्य विभूषणम सुजनता भवति। ऐश्वर्य का विभूषण सज्जनता है। शौर्यस्य विभूषणम वाक संयम शौर्य का आभूषण वाक संयम यानी वाणी में नियंत्रण कंट्रोल है। ज्ञानस्य विभूषणम उपशमः भवति। ज्ञान का विभूषण शांत हो जाना होता है। कह सर्वम प्रसूते। कौन सब कुछ उत्पादन करता है? सताम संग, सज्जनों की संगति। सज्जन के साथ रहना सब कुछ प्रसूते उत्पादन करता है। कीदृशी भूमि तोयम ददाति, कैसी भूमि जल को देती है? खन्यमाना भूमि ही तोयम ददाति, निरंतर खोदी जाती हुई भूमि जल को देती है। अब तृतीय अभ्यास है, अधोलिखित वाक्येषु स्थूल पदानि आश्रित्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। नीचे लिखे हुए वाक्यों में स्थूल यानी बोल्ड किए हुए शब्द को लेकर प्रश्न निर्माण करना है। मूढ़ ही पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते। यहाँ पर पाषाण खंडेशु इस शब्द में बोल्ड किया गया है। मूढ़ ही मूर्ख लोगों के द्वारा पाषाण खंडेशु के स्थान पर हम कुत्र लगाएँगे। कहां पर रत्न संज्ञा विधीयते, रत्न की संज्ञा की जाती है। सद्भि लीलया प्रोक्तम, यहाँ पर सद्भि में है कई ही लीलया प्रोक्तम। किसके द्वारा? खेल खेल में कही गई बात भी शिला लिखितम अक्षरम पत्थर की लकीर के समान होता है। मध्यमानात काष्ठात अग्निर्जायते, मध्यमानात को लेकर हमें प्रश्न बनाना है। कीदृशात काष्ठात अग्निर्जायते, यहाँ पर मध्यमानात के जगह में कीदृशात बनाया गया है। क्यों बनाया गया है मैं बताता हूं। काष्ठ का विशेषण है मध्यमान, इसलिए यहाँ पर कैसी लकड़ी से ऐसा उत्तर होने के कारण कीदृशात बनाना पड़ेगा। वैनतेय अगच्छन, वैनतेय को लेकर हमें प्रश्न बनाना है। कह अगच्छन एकम पदम न गच्छति, कौन न जाता हुआ एक भी पैर आगे नहीं जा सकता। ऐश्वर्यस्य विभूषणम सुजनता, ऐश्वर्य का विभूषण है सुजनता। यहाँ पर ऐश्वर्य को लेकर कस्य बनाना है। कस्य विभूषणम सुजनता, किसका विभूषण सुजनता है। उत्साहवताम, यहाँ पर इसमें बोल्ड किया गया है, केसाम करेंगे। किसके लिए कुछ भी असाध्य नहीं है, यह प्रश्न बनेगा। शोक धैर्यम नाशयति, शोक किसको नाश करता है इसे पूछना है। धैर्यम की जगह में किम करेंगे। महान भवितुम सत्संगति ही अपेक्षिता, महान होने के लिए सत्संगति अपेक्षित है, तो हम करेंगे का, क्या अपेक्षित है। अब हम चतुर्थ अभ्यास करेंगे। अधोलिखित प्रश्नानाम यथा निर्देशम उत्तरत, नीचे लिखे हुए प्रश्नों का उत्तर जैसा कहा गया है वैसा लिखो, ऐसा कहा गया है। अब हम प्रश्न को पढ़ते हुए समझते हुए इसको लिखेंगे। देखो, गच्छन पिपीलको याति योजनानाम शतान्यपि, चलता हुआ चींटा सैकड़ों योजन आगे जाता है। पिपीलकः इति कर्तृपदस्य किम क्रियापदम प्रयुक्तम, यहाँ पर पिपीलक इस कर्ता के लिए क्रियापद क्या है? याति यहाँ पर क्रियापद है। नास्ति शोक समो रिपुः, नहीं है शोक के समान शत्रु। इस वाक्य में मित्रमिति पदस्य किम विलोम पदम? मित्र के लिए कौन सा विलोम विपरीतार्थक शब्द है? तो यहाँ पर रिपु हो, इसके लिए विपरीतार्थक शब्द प्रयोग किया गया है। मार्गारब्धा सर्वयत्नाः फलन्ति। अस्मिन् वाक्ये किम कर्तृपदम प्रयुक्तम? इस वाक्य में कौन सा कर्ता पद है? तो मार्गारब्धा मार्ग को आरंभ किए हुए एक कर्तृपद है। सतु भवति दरिद्रो यस्य तृष्णा विशाला। वह दरिद्र है जिसकी तृष्णा बड़ी है। तो यहाँ पर अस्मिन् वाक्ये विशाला इति पदस्य किम विशेष्य पदम? इसका विशेष्य पद क्या है? ऐसा यहाँ पूछा गया है। तृष्णा यहाँ पर विशेष्य पद है। भूमिस्तोयम खन्यमाना ददाति। अत्र किम विशेषण पदम? यहाँ पर कौन सा विशेषण पद है? खन्यमाना यहाँ पर विशेषण है। स्थितिरुच्चैः पयोदानाम पयोधीनाम अधस्थिति। इस वाक्य में मेघानाम इति पदस्य किम पर्याय पदम प्रयुक्तम? मेघ के लिए कौन सा पर्याय पद लगाया गया है? पयोदानाम यह यहाँ पर मेघ के लिए पर्याय पद है। अब पंचम अभ्यास है। स्तंभ द्वये लिखितानां विपरीतार्थक शब्दानां समुचित मेलनम कृत्वा लिखत। दो वर्ग में लिखे हुए इन शब्दों को विपरीतार्थक शब्दों के साथ जोड़ा मिलाना है ये। अब देखो यहाँ पर एक उदाहरण भी दिया गया, अर्थवान इसका उल्टा दरिद्र, धनवान का दरिद्र हो गया। उच्च ही ऊपर, अधः नीचे। तृष्णा, कामना, परितोष, संतोष, सज्जन सज्जन, दुर्जन दुर्जन। बलकलई ही पेड़ पौधों के छाल से बने हुए वस्त्र, दुकूल ही रेशमी वस्त्र। शोक शोक, हर्ष हर्ष। रिपुः शत्रु, मित्रम मित्र। छठा अभ्यास देखते हैं। अधोलिखितेषु द्वे शुद्धे पर्याय पदे चित्वा लिखत। नीचे लिखे हुए में से दो शुद्ध शब्द को निकालकर उत्तर में लिखिए, एक खराब है। जैसे तरुहु इसके समानार्थक शब्द हैं, वृक्ष और महीरुह, पयोदह बादल के यहाँ पर मेघ और वारिदह शुद्ध हैं, पयोधि समुद्र है, इसके उदधि और जलधि पर्यायवाची पद हैं, आपह जलम और वारी, वर्षा तो वृष्टि है, अलग बात है, भूमि ही भूमि, इसके पृथ्वी और वसुंधरा ये समानार्थक शब्द हैं। अब सप्तम अभ्यास है, अधोलिखितेषु सूक्ते शुद्धम अर्थम चिनुत, नीचे लिखे हुए में से सूक्ति के शुद्ध अर्थ को चुनो। सद्भिस्तु लीलया प्रोक्तम शिला लिखितम अक्षरम। इस सूक्ति के अर्थ को देने वाला तीन में से कौन सा है देखते हैं। सज्जन ही क्रीडया एव शिलाखंडेषु अक्षराणि लिख्यन्ते। सज्जन के द्वारा खेल खेल में पत्थर पर अक्षर लिखे जाते हैं, ये नहीं है। सज्जना प्रभुलीलया एव अक्षराणि पाषाण खंडेषु लिखन्ति। सज्जन लोग प्रभु लीला के तरह अक्षरों से पत्थरों के टुकड़ों में अक्षर लिखते हैं।
ये भी नहीं है। सज्जनाः यत्किंचित सामान्येन अपि कथयन्ति। सज्जन लोग जो कुछ भी सामान्य तरीके से भी बोलते हैं, तत् पाषाणे लिखितम इव भवति, वह पत्थर में लिखे हुए के समान होता है। ये शुद्ध है, इसी को टिक करना है। मार्गारब्धाः सर्वयत्ना फलन्ति, इसका सटीक कौन सा है देखते हैं। मार्गे दैव योगेन ये भी नहीं है, ये बीच वाला ताह एव चेष्टाः फलदायिका भवन्ति, वही चेष्टाएँ फलदायिक होते हैं। या जो उचित मार्गे सोद्देश्यम प्रारभ्यन्ते, उचित मार्ग में उद्देश्य के साथ प्रारंभ किए जाते हैं। तो इन सब की हिंदी मैंने नहीं की है, बहुत लंबा हो जाएगा ये वीडियो। अगर बहुत ज़रूरी हो तो कमेंट कीजिएगा, कमेंट में लिख दूँगा। जैसे अगच्छन वैनते अपि पदमेकम न गच्छति, इसका तीव्रगामी अपि गरुड़ः यदि न चलति तर्हि एकम पदम अपि न सरति, ये वाला ठीक है। तीव्रगामी गरुड़ भी यदि नहीं चलेगा तो एक पग भी आगे नहीं जा पाएगा, ये अर्थ है। अब आठवां अभ्यास देखिए। अस्मिन् पाठे विविध भावयुक्ताः श्लोकाः सन्ति। इस पाठ में अनेक भाव वाले श्लोक हैं। अधोलिखितानां भावानां समक्षम, नीचे लिखे हुए भावों के सामने तेन भावेन संबद्धां पंक्तिम लिखत, उस भाव से संबद्ध पंक्ति को पाठ से निकालकर लिखिए। यहाँ पर मैंने प्रयास किया है, इस भाव को छोड़कर अन्य भाव वाले भी बहुत से होंगे, उनको आप लिख सकते हैं। देखिए जैसे उत्साह, उत्साह के लिए सोत्साहानाम नास्त साध्यम नराणाम, ये हो जाएगा। संतोष वयमिह परितुष्टा बलकलैस्त्वं दुकूलै, ये होगा। क्षमा क्षमा बलवताम भूषणम, सत्संगति सताम ही संगः सकलम प्रसूते। अब परोपकार के लिए स्वभाव एवैष परोपकारिणाम, शीलम सर्वेषामपि सर्व कारणमिदं शीलम परम भूषणम। इनकी हिंदी पाठ में श्लोक के साथ हो गई है, इसलिए मैं नहीं कर रहा हूं। अब नौवां अभ्यास देखिए। समुचित पदैः ही रिक्त स्थानानि पूरयत, समुचित शब्दों से खाली स्थान को भरिए। अनुद्धत घमंड रहित सत्पुरुषाः समृद्धि, यहाँ पर सत्पुरुषाः खाली स्थान में आएगा। पृथिव्याम तृणरत्नानि जलमन्नम सुभाषितम, ऐसे बनेगा। सोत्साहानाम नराणाम नास्ति असाध्यम, नास्ति शोक समो रिपुः, स्थितिरुच्चैः पयोदानाम अधस्थिति पयोधीनाम, वयमिह परितुष्टाः बल्कलैः त्वं दुकूलैः परितुष्टः, सद्भिः लीलया प्रोक्तम शिलालिखितम अक्षरम। इस प्रकार से ये सारे श्लोक के ही हिंदी अर्थ हमने पहले पढ़ लिया है, इसलिए मैं इनकी हिंदी भी व्याख्या नहीं कर रहा हूं। अब दसवां अभ्यास करते हैं। अधोलिखितानाम अन्वयम पूरयत, नीचे लिखे हुए के अन्वय को पूरा करो। देखिए मैंने इस प्रकार से भर दिया है अन्वय को, इस अन्वय को आप उतार लें। चलिए अब हम तृतीय पाठ के साथ पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। नमो नमः, पुनर्मिलामः, धन्यवादः।